जय हिंद साथियों, अंत्योदय सिविल सर्विस एकेडमी में आपका स्वागत है। आज का हमारा video हमारे टेस्ट नंबर 15 के सेकंड पार्ट जो कि geography एफएलटी था का रहेगा। video स्टार्ट करने से पहले हम आपके लिए कुछ थोड़ी सी घोषणाएं लेकर आए हैं। इनमें पहली जो हमारी बड़ी घोषणा है वो थ्री मार्कर की history के थ्री मार्कर की पीडीएफ को लेकर है। यह पीडीएफ 99 रुपीज़ में आपको उपलब्ध कराई जा रही है और इसमें 1000 क्वेश्चन, 1000 प्लस क्वेश्चन रहेंगे, अर्थात 1000 से भी ज़्यादा थ्री मार्कर क्वेश्चन इस पीडीएफ में आपको उपलब्ध कराए जाएंगे। साथ ही साथ इसमें पोर्शन वाइज क्वेश्चन रहेंगे, अर्थात वर्ल्ड history के अलग, एंशिएंट के अलग, मिडिएवल के अलग और एमपी history के भी इसमें क्वेश्चन सम्मिलित किए जाएंगे। साथ ही साथ आंसर पैटर्न, डाटा और जो हमारा कंटेंट है उसके लिए आप हमारी जो थ्री मार्कर की video सीरीज चल रही है उससे चेक कर सकते हैं। इसी तरह के सारे थ्री मार्कर क्वेश्चन आपको उपलब्ध कराए जाएंगे। और कौन व्यक्ति इसको खरीद सकता है या हु कैन परचेज इट, तो एमपीपीएससी 2019, 20 या इसके बाद जो भी एग्ज़ाम आने वाला है एमपीपीएससी का, उसकी मुख्य परीक्षा के लिए यह निश्चित तौर पर लाभकारी होगा। साथ ही साथ यह न केवल मुख्य परीक्षा के लिए अपितु प्रारंभिक परीक्षा के लिए कई महत्वपूर्ण फैक्ट भी यह सीरीज़ कवर करने वाली होगी। सेकंड जो हमारी अनाउंसमेंट है वह test series को ही लेकर उपस्थित को लेकर ही है, जिसके लिए आज हम डिस्कशन के रूप में यहाँ आए हैं। test series तो हमारी चल रही है, उसका चार्ज टेन नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, लेकिन घोषणा यह है कि यदि आप test series ज्वाइन नहीं करना चाह रहे और टेस्ट पेपर एवं टेस्ट पेपर्स के जो model answer हम तैयार कर रहे हैं, जिसकी आज डिस्क्रिप्शन भी आज लाए हैं हम, उसकी पीडीएफ को आप थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में परचेस कर सकते हैं। इस सीरीज़ में थर्टी फाइव टेस्ट होंगे, जिनमें कि पंद्रह एफ एल टी भी सम्मिलित हैं। अब चलते हैं हम हमारी video की ओर। model answer को देखने से पूर्व हम एक नज़र पेपर पर डाल लेते हैं कि हमने इसमें किन क्वेश्चनों को शामिल किया था। देखिए, यह पेपर एफएलटी था, अर्थात geography के सारे सेक्शनों से क्वेश्चन लिए गए थे। हम यहाँ थ्री मार्कर देखेंगे। थ्री मार्कर में क्वेश्चन थे हमारे कॉल्डेरा, मृदा स्वास्थ्य कार्ड, मध्य प्रदेश में टंगस्टन की प्राप्ति, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, ह्यूमस के कार्य, वलित पर्वत, बिजावर सीरीज, मावट, प्रशासकीय आधार पर मध्य प्रदेश के वनों का वर्गीकरण, मध्य प्रदेश इको पर्यटन विकास बोर्ड, केन नदी, सांभर झील, मृदा अपरदन के प्रकार और भारिया जनजाति, magnificent M B M P investor summits. इस तरह यह हमारे थ्री मार्कर क्वेश्चन थे। सिक्स मार्क्स क्वेश्चन हम देखते हैं। मध्य प्रदेश में कोयला भंडार पर लेख लिखिए, आर्द्र भूमियाँ क्या होती हैं, यह इतनी महत्वपूर्ण क्यों है, इनके संरक्षण हेतु वर्तमान प्रयासों का उल्लेख कीजिए। देखिए, यह सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन है, लेकिन इस प्रश्न में तीन अलग-अलग प्रश्न पूछे गए हैं। पहले आर्द्र भूमियाँ क्या होती हैं, ये इतनी महत्वपूर्ण क्यों हैं और इनके संरक्षण हेतु किए जा रहे प्रयास। थर्ड हमारा क्वेश्चन था, मध्य प्रदेश भौगोलिक स्थलाकृतियों से परिपूर्ण है, समझाइए। नेक्स्ट था, भारत आलवण जल, आलवण जल अर्थात फ्रेश वाटर संसाधनों से संपन्न है। समालोचनात्मक समालोचना पूर्ण पूर्वक परीक्षण कीजिए कि क्या कारण है कि भारत इसके बावजूद जलाभाव से ग्रसित है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, भौगोलिक आधार पर मध्य प्रदेश के वनों का वर्गीकरण प्रस्तुत कीजिए। नेक्स्ट, सन 2000 में मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ के पृथक्करण के बाद मध्य प्रदेश को क्या-क्या हानि हुई बताइए। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में वन क्षरण के प्रमुख कारण लिखिए। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था, प्रायद्वीपीय भारत के नदी तंत्र की प्रमुख विशेषताएं बताइए। नेक्स्ट, उज्जैन भगदड़ भगदड़ पर एक विस्तृत लेख प्रस्तुत करें। और लास्ट हमारा सिक्स मार्क्स था, मध्य प्रदेश की जनजातियों की प्रमुख आर्थिक समस्याएं बताते हुए उनका समाधान प्रस्तुत कीजिए। इस तरह ये सिक्स मार्क्स कंप्लीट होते हैं। फिफ्टीन मार्क्स में हमने चार क्वेश्चन लिए थे। मध्य प्रदेश के गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधनों का वर्णन करते हुए इनके समक्ष उपस्थित चुनौतियों का उल्लेख कीजिए। देखिए, क्वेश्चन के पार्ट अलग-अलग हैं, पहले उनका वर्णन करना था, फिर उनकी चुनौतियां भी हमें यहाँ बतानी थी। सेकंड क्वेश्चन था, वायुदाब क्या होता है, विश्व की प्रमुख वायुदाब पेटियों के बारे में उल्लेख कीजिए तथा वायुदाब पेटियां किस प्रकार विश्व मौसम प्रणाली का संचालन करती हैं, विस्तृत व्याख्या कीजिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था, भारत की भौगोलिक विविधता पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, इसे उपमहाद्वीप क्यों कहा जाता है। इस तरह यह क्वेश्चन दो भागों में डिवाइड था। और नेक्स्ट हमारा लास्ट क्वेश्चन था फिफ्टीन मार्क्स में, मध्य प्रदेश में खनिज वितरण पर एक विस्तृत विवरण प्रस्तुत कीजिए। इस तरह यह हमारा पेपर था। अब हम इसके model answer देखेंगे। हम शुरुआत थ्री मार्क्स से करेंगे। पहला क्वेश्चन हमारा था कॉल्डेरा, इसे किस तरह हम लिख सकते हैं। देखिए कुछ बातें हैं। पहली बात कि हमेशा आपको पॉइंट वाइज लिखना है। सेकंड, geography का यदि पेपर है तो आप जहां संभव हो three marks, six marks, fifteen marks, जहां संभव हो वहां डायग्राम देना ही देना है। इस तरह आपको लिखना है। साथ ही एक अनुरोध आपसे पुनः करना चाहूँगा कि जो लोग भी अभी नए हैं या जिन्होंने हमारा चैनल अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे हम इसको कॉल्डेरा को देखते हैं। यह ज्वालामुखी निर्मित स्थलाकृति है। पहली बात हमने बता दी कि ये है क्या। सेकंड, ज्वालामुखी के मुख क्रेटर जो मुख होता है ज्वालामुखी का उसे क्रेटर कहते हैं, का विस्तृत रूप कॉल्डेरा कहलाता है। अर्थात जब क्रेटर का मुंह ज़्यादा बड़ा हो जाता है तो वह कॉल्डेरा कहलाने लगता है। कॉल्डेरा का निर्माण बेसाल्टिक लावा से होता है। देखिए, जब कभी ज्वालामुखी उद्गार होता है तो उसमें दो तरह के लावा का उद्गार होता है, एक बेसाल्टिक और एक एंडेसेप्टिक। तो बेसाल्टिक लावा के उद्गार से कॉल्डेरा का निर्माण होता है। एक उदाहरण हमने बता दिया है, आसो जो कॉल्डेरा है वो जापान में स्थित है और साथ ही साथ हमने एक डायग्राम बना दिया। इस तरह हमें उम्मीद है कि आप लिखेंगे तो तीन में से तीन मार्क्स मिलने की पूरी संभावना रहेगी। दूसरा क्वेश्चन था हमारा मृदा स्वास्थ्य कार्ड। इसका प्रारंभ 19 फरवरी 2015 केंद्र सरकार द्वारा किया गया। उद्देश्य मृदा स्वास्थ्य की पहचान करना। इससे लाभ क्या-क्या होंगे? कृषि भूमि के लिए फसल के अनुरूप उर्वरक की जानकारी। इसमें क्या होता है तो मृदा के स्वास्थ्य की जांच होती है और उनमें किस पोषक तत्वों की कमी है वह भी जांच की जाती है। फलस्वरूप फसल को किस उर्वरक की आवश्यकता है उस अनुरूप ही उर्वरक का प्रयोग किया जाएगा। यह है हमारा लाभ। सेकंड लाभ, मृदा पोषकों के विवेकपूर्ण इस्तेमाल में मदद मिलेगी, अर्थात व्यक्ति वही उर्वरक का उपयोग करेगा जिसकी मृदा को आवश्यकता है। थर्ड, मृदा उर्वरता बनी रहेगी, अर्थात जब संतुलित मात्रा में आप रासायनिक या जैविक उर्वरकों का प्रयोग करेंगे तो निश्चित तौर पर मृदा की उर्वरता बनी रहेगी। नेक्स्ट हमने पॉइंट लिया है, वर्ष 2018 तक 14 करोड़ मृदा स्वास्थ्य कार्ड वितरित करने का लक्ष्य था। इस तरह हमने इसको बता दिया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था, मध्य प्रदेश में टंगस्टन की प्राप्ति, तो यह कहाँ से होती है? अगर गांव होशंगाबाद, एक महत्वपूर्ण स्थान जो है मध्य प्रदेश में वह यही है। फिर हमने कुछ एडिशनल पॉइंट इसमें लिए कि टंगस्टन का मुख्य खनिज बुलफ्रॉम होता है। साथ ही साथ इसका उपयोग बल्ब का फिलामेंट बनाने में किया जाता है। क्योंकि इसमें और कुछ पॉइंट थे नहीं तो हमने साथ में इसका डायग्राम भी बना दिया और होशंगाबाद को मैप में इंडिकेट कर दिया कि वो कहाँ पर है और कहाँ से टंगस्टन की प्राप्ति की जाती है। नेक्स्ट हमारा थ्री मार्कर था कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। तो इसकी स्थापना 1955 में मंडला जिले में की गई। मध्य प्रदेश का यह सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। 1974 में यह टाइगर प्रोजेक्ट में शामिल हुआ। और क्या विशेषता इसकी है तो इसमें ब्रेडरी प्रजाति का बारहसिंगा एवं कृष्ण की कृष्ण मृग है उसमें, तो कृष्ण मृग की उपलब्धता है। साथ ही साथ इसमें जंगल गलियारा जो योजना संचालित है वह भी चल रही है। नेक्स्ट हमारा थ्री मार्कर क्वेश्चन था ह्यूमस के कार्य। देखिए पूर्व की मुख्य परीक्षा में ह्यूमस पूछा जा चुका है थ्री मार्कर में, तो इससे हमने रिलेट करके एक नया क्वेश्चन लिया था ह्यूमस के कार्य। आप ध्यान रखिए कि ह्यूमस क्या होता है और ह्यूमस के क्या कार्य होते हैं, यह सम्मिलित रूप से भी सिक्स मार्क्स में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हमने इसलिए यहाँ कार्य उसके छः से अधिक पॉइंट लिए हैं, आप उसकी परिभाषा देख लीजिए। इस तरह आपका एक सिक्स मार्क्स क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाएगा।
क्या है भैया इनके कार्य? मृदा की जल धारण क्षमता में यह वृद्धि करते हैं। पहली बात देखिए, कई लोगों ने यहाँ बताया मृदा की उर्वरता बढ़ाते हैं, अलग एडिशनल पॉइंट बताए हैं, वह निश्चित तौर पर सही है, लेकिन जो उसके मुख्य कार्य हैं पहले हमें वो बताना है, उसके बाद यदि आप चाहें तो उसके गौण कार्य भी बता सकते हैं। पहला हमने बताया मृदा की जल धारण क्षमता में यह वृद्धि करता है। सेकंड, मृदा को सरंध्र बनाती है, जब सरंध्र होगी तो उसकी जल धारण क्षमता स्वतः ही बढ़ जाएगी। थर्ड, मृदा को नाइट्रोजन एवं अन्य पोषक प्रदान करता है, अर्थात यह मृदा को नाइट्रोजन उपलब्ध कराता है, साथ ही साथ अन्य पोषक पदार्थ भी यह उपलब्ध कराता है। फोर्थ पॉइंट है, ऊष्मा अवशोषित कर मृदा को गर्म बनाती है, अर्थात बाहर जो ऊष्मा है उसको यह अवशोषित करने का कार्य भी करते हैं। मृदा की उर्वरता में वृद्धि, देखिए हमने लास्ट में लिया ये पॉइंट क्योंकि यह चारों पॉइंट का सम्मिलित रूप है। उत्पादन दर में वृद्धि, जब उर्वरता बढ़ जाएगी तो उत्पादन स्वतः ही बढ़ जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था बलित पर्वत। देखिए संपीड़न बल, संपीड़न बल सभी ने लिखा है। संपीड़न बल लगेगा कब? जब प्लेटों का आपस में टकराव होगा। तो संपीड़न बल प्लेट टकराव के प्रभाव में बलन द्वारा निर्मित पर्वत, यह इसकी हमने परिभाषा ले ली। सेकंड पॉइंट लिया, यह विश्व के सबसे बड़े और ऊंचे पर्वत हैं, यह इसकी क्या हो गई, विशेषता हो गई। डायग्राम हमने बता दिया कि किस तरह इसका फोल्डेड माउंटेन निर्मित होता है, बलित पर्वत निर्माण होता है, तो वह हमने बता दिया। हिमालय पर्वत इसका उदाहरण भी वहाँ ऊपर लिख दिया, और उदाहरण में हमने बताए भारतीय व यूरेशियन प्लेट के टकराव से हिमालय बलित पर्वत का निर्माण हुआ, कैसे हुआ हमने वह भी बता दिया। और अन्य में रॉकी आल्प्स, यह भी बलित पर्वत के उदाहरण हैं। नेक्स्ट हमने क्वेश्चन दिए थे बिजावर सीरीज। देखिए इस तरह की कुछ महत्वपूर्ण सीरीज मध्य प्रदेश में विद्यमान है, आप इसी तरह उन सीरीज को भी कंप्लीट कर लीजिए क्योंकि इनसे थ्री मार्क्स में क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है। पहला हमने इसमें बिंदु लिया, निम्न कुड़प्पा शैल समूह की ऊपरी परत को कहा जाता है। बिजावर किसको कहा जाता है? निम्न कुड़प्पा शैल समूह जो है उसकी ऊपरी परत को बिजावर सीरीज कहा जाता है। इसमें चट्टान विस्तार कहाँ कहाँ है, अर्थात यह कहाँ विस्तृत है, तो बिजावर क्षेत्र, पन्ना, ग्वालियर क्षेत्र में यह सीरीज विस्तृत है। पन्ना की हीरा खानें इन्हीं चट्टानों में मिलती हैं। और लास्ट है अन्य खनिज क्या क्या मिलती हैं इस सीरीज में, चूना पत्थर, बालू पत्थर, हेमेटाइट, क्वार्टजाइट आदि खनिज भी इन सीरीज में मिलते हैं। इस तरह हम इसको थ्री मार्क्स में लिख सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा मावठ। शीत ऋतु में मध्य प्रदेश के उत्तरी पश्चिमी भागों में होने वाली वर्षा है क्या, यह हमने इसकी परिभाषा बता दी कि शीत ऋतु में मध्य प्रदेश के उत्तरी पश्चिमी भागों में जो वर्षा वर्षा होती है उसे मावठ कहते हैं। इसका कारण क्या है, तो पक्ष पश्चिमी लिखा गया है, यह पश्चिमी है, पश्चिमी विक्षोभ। इसकी शाखा कौन सी आती है? तो भूमध्य सागर जो है हमारा, उसकी शाखा मध्य प्रदेश में आकर या भारत के पश्चिमी भाग में आकर वर्षा करती है। विशेष क्या है इसमें? यह रबी की फसल के लिए लाभकारी होता है। इस तरह हम मावठ को थ्री मार्क्स क्वेश्चन में लिख सकते थे। नेक्स्ट हमारा थ्री मार्क्स था प्रशासकीय आधार पर मध्य प्रदेश के वनों का वर्गीकरण। प्रशासकीय आधार पर वन तीन भागों में विभाजित किए जाते हैं, आरक्षित, संरक्षित, अवर्गीकृत। हमने कुछ एडिशनल फैक्ट इसमें लिए कि आरक्षित 65 परसेंट, संरक्षित 32 परसेंट और अवर्गीकृत लगभग 1.8 परसेंट यहाँ विद्यमान हैं। आरक्षित क्या होती हैं? कठोर प्रशासकीय नियंत्रण होता है, इनका क्षेत्रफल हमने बता दिया है। मध्यम प्रशासकीय नियंत्रण संरक्षित वन में होता है और अवर्गी अवर्गीकृत में प्रशासकीय नियंत्रण से बाहर रहते हैं। इस तरह हम इसको लिख सकते थे। नेक्स्ट हमारा थ्री मार्क्स था मध्य प्रदेश इको पर्यटन विकास बोर्ड। इसकी स्थापना जुलाई 2005 में की गई। इसका उद्देश्य पर्यावरणीय मित्र पर्यटन को बढ़ावा देना था। लाभ क्या हुआ इसका? तो पर्यावरण संरक्षण होगा, साथ ही साथ पर्यटन का जीडीपी में योगदान भी बढ़ेगा, क्योंकि पर्यटन को कहीं ना कहीं यह बोर्ड बढ़ावा देगा। विशेष क्या है, एक महत्वपूर्ण आयोजन करता है, तो वो किसके लिए? बोर्ड स्कूलों बोर्ड स्कूलों के विद्यार्थियों में पर्यावरण जागरूकता हेतु प्रतिवर्ष अनुभूति कार्यक्रम का आयोजन इको पर्यटन विकास बोर्ड द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट हमारा थ्री मार्क्स क्वेश्चन था केन नदी। इसे किस तरह हम लिख सकते थे? लंबाई इसकी 425 किलोमीटर है, उद्गम विंध्याचल पर्वत कटनी के निकट होता है, अवसान यमुना नदी जो कि इसकी सहायक है, इसकी यमुना नदी की यह सहायक है और केन नदी पर पहली नदी जोड़ो परियोजना भी संचालित है। यह इसका महत्वपूर्ण पॉइंट है। और अपवाह क्षेत्र कौन कौन से हैं, अर्थात किन किन जिलों से यह होकर बहती है? पन्ना, छतरपुर, सतना आदि। नेक्स्ट हमारा थ्री मार्क्स क्वेश्चन है सांभर झील। इसे हम किस तरह लिख सकते हैं? इसकी अवस्थिति हमने बताई कि राजस्थान में स्थित है। भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील यह है। थर्ड, नमक निर्माण हेतु इसका उपयोग किया जाता है। और फोर्थ लिया है, हाल ही में अत्यधिक पक्षियों की मृत्यु के कारण चर्चा में रही। इस कारण इसके पूछने की संभावना भी बढ़ जाती है और आपको यह पॉइंट देना भी आवश्यक होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था मृदा अपरदन के प्रकार। देखिए, हमने सामान्यतः दो प्रकार पढ़े हैं, परत अपरदन, अवनालिका अपरदन। किसी ने नदी अपरदन, पवन अपरदन और अलग-अलग तरह से इसे लिखा है, शायद हो सकता है वह भी सही हो, लेकिन हमारी जानकारी से अभी वह बाहर है। परत अपरदन ऊपरी परत का बहकर या उड़कर स्थानांतरित होना, यह क्या कहलाता है? परत अपरदन। इसका उदाहरण कहाँ हमें देखने को मिलता है? पश्चिमी भारत में।
अवनालिका अपरदन मृदा को काट कर गहरी नाली व खड्डों का निर्माण होता है तो अवनालिका अपरदन कहलाता है। यह हमारा चंबल क्षेत्र में हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था भारिया जनजाति, मध्य प्रदेश की विशेष पिछड़ी जनजाति। देखिए कई लोगों ने या बोले अधिकांश लोगों ने जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उन्होंने लिखा कि मध्य प्रदेश की प्रमुख जनजाति है, लेकिन आप इसकी मुख्य विशेषता भूल गए क्योंकि मध्य प्रदेश में तीन जनजातियों को विशेष पिछड़ी जनजाति का दर्जा दिया गया है, इसलिए आपको यह पॉइंट लिखना अत्यधिक अत्यधिक आवश्यक होता है। फिर हमने लिखा गोंड जनजाति की शाखा, परिवार इनका द्रविड़ियन है। वितरण की बात करें कि कहाँ हमें यह मिलती हैं तो पातालकोट छिंदवाड़ा इनका मुख्य निवास स्थान है। साथ ही साथ कुछ मात्रा में जबलपुर में भी देखने को यह जनजाति मिल जाती है। व्यवसाय की बात करें तो इनकी एक कृषि होती है, एक अस्थायी कृषि यह करते थे, अभी भी कुछ मात्रा में करते हैं, उसे हम दहिया कहते थे। लघु वनोपज, जड़ी बूटियाँ इनके कुछ अन्य व्यवसाय हैं। साथ ही साथ इनका समाज पितृसत्तात्मक हो, होता है। इसे हम मैप के थ्रू भी आप बता सकते हैं कि कहाँ मिलती है भारिया जनजाति। मैप में हमने छिंदवाड़ा और जबलपुर को लोकेट कर दिया। छिंदवाड़ा का आकार बड़ा कर दिया क्योंकि छिंदवाड़ा में अधिक मात्रा में और जबलपुर में कम मात्रा में यह देखने को मिलती है। लास्ट हमारा थ्री मार्क क्वेश्चन था magnificent M B M P investor summit. आयोजन इसका 18 अक्टूबर 2019 को किया गया। लगभग 900 उद्यमियों ने इसमें भाग लिया। मध्य प्रदेश में सात देशों के निवेश को मंजूरी दी। विशेषता जबलपुर में मतलब क्या-क्या इसमें घोषणा की गई। जबलपुर में टेक्सटाइल पार्क, बालाघाट में मैग्नीज इंडस्ट्री और दमोह में सीमेंट फैक्ट्री की घोषणा इस समिट में की गई। लाभ क्या हुआ इसका हमें, तो लगभग एक लाख करोड़ का निवेश प्राप्त हुआ और 2.10 लाख रोजगार अवसर मुहैया कराने की इससे व्यवस्था की गई। अब हम सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन के model answer देखेंगे। पहला हमारा यहाँ क्वेश्चन था मध्य प्रदेश में कोयला भंडार। कोयला मध्य प्रदेश का प्रमुख ऊर्जा स्रोत है। हम भूमिका किस तरह से लिख सकते हैं इसकी। कोयला मध्य प्रदेश का प्रमुख ऊर्जा स्रोत है। आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 के अनुसार प्रदेश में सत्ताईस हज़ार छः सौ तिहत्तर मिलियन टन कोयला भंडार है। इस तरह हमने इसकी भूमिका दी। देखिए एक क्वेश्चन को लिखने के अलग-अलग तरीके हो सकते हैं। हमने एक अलग तरीके से लिख सकते हैं, आप अलग तरीके से लिख सकते हैं, लेकिन मार्किंग सेम हो सकती है। हमने जिस तरह से लिखा है वह आप देख सकते हैं। हमने भूमिका बता दी आपको। कोयला क्षेत्र है, दो तरह के यहाँ कोयला क्षेत्र मिलते हैं, दो भागों में बांटा है हमने, मध्य भारत कोयला क्षेत्र, सतपुड़ा कोयला क्षेत्र।
मध्य भारत कोयला क्षेत्र पांच भागों में डिवाइड है, उमरिया क्षेत्र, कोरार क्षेत्र, जोहिला नदी क्षेत्र, सोहागपुर क्षेत्र और सिंगरौली क्षेत्र। जबकि सतपुड़ा कोयला क्षेत्र भी अलग अलग भागों में डिवाइड है, जिसमें मोहपानी क्षेत्र, कानन घाटी क्षेत्र, पेंच घाटी क्षेत्र, शाहपुर तवा क्षेत्र। इस तरह दोनों क्षेत्र अलग कर दिए और मैप में हमने दोनों को लोकेट कर दिया। आप उन दोनों के नाम भी वहाँ मैप में लिख सकते हैं। आगे हम प्रमुख तथ्य इनके बारे में देखेंगे कि कितना भंडार मध्य प्रदेश में है, किस तरह से है, कहाँ पर कितना भंडार है। सोहागपुर प्रदेश का प्रमुख कोयला क्षेत्र है। सेकंड, उमरिया प्रदेश का सबसे छोटा कोयला क्षेत्र है। कोयला की प्राप्ति गोंडवाना क्रम की चट्टानों में होती है। कुल खनिज में कोयले का लगभग 80 प्रतिशत योगदान है। साथ ही साथ कोयले की क्या समस्याएं हैं, यातायात की उत्तम सुविधा का अभाव ना हो, अभाव होना, आधुनिक तकनीक व मशीनों का अभाव होना, वैज्ञानिक सर्वेक्षणों की कमी, कुशल श्रमिकों की कमी। अब इस तरह हमारा क्वेश्चन की जो मेन बॉडी है वो कंप्लीट होती है। निष्कर्ष में हमने लिखा है कोयला राज्य के प्रमुख ताप विद्युत गृह जिनमें चांदनी, बीरसिंहपुर, विंध्याचल आदि के लिए ऊर्जा स्रोत का कार्य भी करता है। इस तरह हमने यह सिक्स मार्क्स क्वेश्चन देखा। नेक्स्ट हमारा सिक्स मार्क्स क्वेश्चन था, इसे एक पहले आप क्वेश्चन को पढ़ लीजिए पढ़ लीजिए कि क्या क्वेश्चन में पूछा गया था। क्वेश्चन था, आर्द्र भूमियाँ क्या होती हैं, यह इतनी महत्वपूर्ण क्यों हैं, इनके संरक्षण हेतु वर्तमान प्रयासों का उल्लेख कीजिए। इस क्वेश्चन में तीन भाग हमने पूछे थे, लेकिन अधिकांश स्टूडेंट ने आर्द्र भूमियों के बारे में बता दिया, उनका महत्व भी बता दिया, लेकिन उनके संरक्षण हेतु प्रयास नहीं बताए। कई लोगों ने बताए लेकिन वह प्रयास नहीं बताए जो कि पूर्णतः आर्द्र भूमि के लिए किए गए थे। तो हम किस तरह इस क्वेश्चन को लिख सकते थे, हम देखते हैं। ऐसी भूमियाँ जो प्रायः दलदली वनस्पति अवशेषों से ढकी तथा स्थायी या अस्थायी रूप से जलमग्न हों। देखिए, इनमें हमेशा भी पानी बना रह सकता है और हो सकता है एक मौसम विशेष में इनका पानी खत्म हो जाए। इस तरह की जो भूमि होती हैं उन्हें हम आर्द्र भूमि कहते हैं। उदाहरण हमने यहाँ बता दिए, भोज आर्द्र भूमि मध्य प्रदेश में है, लोकटक जो झील है मणिपुर में अवस्थित है। अब जो सेकंड पार्ट क्वेश्चन का था वो था महत्व हमें इनका बताना था। तो हमने लगभग नौ महत्व इनके लिए। पहला महत्व जीव जंतु आवास, यह कई जीव जंतुओं का आवास होती हैं। सेकंड, सुपरमार्केट खाद्य श्रृंखला, अर्थात यहाँ एक विस्तृत खाद्य श्रृंखला जीव जंतुओं की उपस्थित होती है। थर्ड, अपरदन रोकने में, अपरदन किस तरह, यह मृदा को नम बनाए रखती हैं जिससे मृदा सूखी नहीं हो पाती और उसका अपरदन वायु के द्वारा नहीं हो पाता। फोर, जल संरक्षण। देखिए जब मृदा गीली रहेगी या उस जगह पर पानी भरा रहेगा तो स्वतः यह जल संरक्षण को प्रोत्साहित करेगी। जल भंडारण, क्योंकि यह नमी युक्त होती हैं तो यहाँ पर जल हमेशा बना रहता है। सिक्स, बाढ़ नियंत्रण में यह उपयोगी होती हैं। सेवन, जल शोधन। देखिए आर्द्र भूमियाँ जल शोधन का कार्य भी करती हैं, क्योंकि अधिकांश आर्द्र भूमियाँ झील का रूप होती हैं और झील में हमेशा स्वच्छ जल उपस्थित रहता है। एट, जैव विविधता संपन्न क्षेत्र होता है, क्योंकि यह एक संक्रमणशील क्षेत्र भी रहता है। नाइन है पारिस्थितिकीय तंत्र के गुर्दे, अर्थात यह वायु को स्वच्छ करने का कार्य भी करती हैं। इस तरह इनके हमने नौ महत्व देखे। अब क्या संरक्षण हेतु प्रयास किए गए उन्हें भी हम एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले वैश्विक स्तर पर जो प्रयास हुआ 1971 में रामसर सम्मेलन आर्द्र भूमि की घोषणा यहाँ भी की गई। रामसर रामसर सम्मेलन हुआ और लगभग 2290 आर्द्र भूमि की घोषणा यहाँ पर की गई। इसी के उपलक्ष्य में सेकंड पॉइंट हमने लिया, विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2 फरवरी को हम प्रतिवर्ष मनाते हैं। थर्ड, राष्ट्रीय आर्द्र भूमि कार्यक्रम भारत में लाया गया 1985 से 86 के मध्य। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 लाया गया, उसमें भी आर्द्र भूमि के संरक्षण हेतु प्रयास किए गए। नेक्स्ट है आर्द्र भूमि संरक्षण एवं प्रबंधन अधिनियम 2010 और आर्द्र भूमि संरक्षण एवं प्रबंधन अधिनियम 2017। और लास्ट है विश्व के प्रमुख पर्यावरणीय एवं जैव विविधता सम्मेलन सम्मेलन, इनमें भी आर्द्र भूमि के संरक्षण हेतु समय समय पर प्रयास किए गए। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन था कि मध्य प्रदेश भौगोलिक स्थलाकृतियों से संपन्न है, बताइए। तो इसमें कई लोगों ने पर्वत बता दिए, पठार बता दिए, फिर वो बताने लगे कि भौगोलिक विस्तार कितना है मध्य प्रदेश का, मध्य प्रदेश में तापमान कितना है, मध्य प्रदेश में वर्षा कितनी होती है। तो देखिए वह भौगोलिक स्थलाकृति नहीं है, वह भौगोलिक दशाएं हैं। स्थलाकृति से अर्थ है लैंड जो शेप हैं उन्हें हमें बताना था। तो क्या-क्या या किन चीज़ों को हम इसमें सम्मिलित कर सकते हैं वह हमने यहाँ बता दी है। मध्य प्रदेश भारतीय उपमहाद्वीप के मध्य में होने के कारण सभी भौगोलिक दशाओं से परिपूर्ण है, यह हमने इसकी भूमिका देखी। अब क्या-क्या स्थलाकृति मध्य प्रदेश में मिलती हैं उन्हें हमें बताना था। आप क्या लिख सकते थे? पर्वत, देखिए हमने थोड़ा-थोड़ा बताया है, आप चाहें तो इसमें अधिक भी बता सकते हैं। पर्वत, पर्वत में दो नाम हमने लिख दिए, विंध्याचल, सतपुड़ा। आप चाहें तो इनमें और पर्वत ऐड कर सकती हैं। पठार, यहाँ भी हमने दो नाम लिख दिए, मालवा का पठार, बुंदेलखंड का पठार। महत्व यहाँ इस चीज़ का है कि आप कितने अधिक स्थलाकृतियों के नाम लिखते हैं, ना कि एक स्थलाकृति में कितने अधिक नाम लिखेंगे।
थर्ड हमने पहाड़ियाँ बताई, पहाड़ी में पचमढ़ी, अमरकंटक, कैमूर की पहाड़ी आदि बता दिया। नदियाँ, क्योंकि नदी भी एक स्थलाकृति होती है, नर्मदा, सोन, ताप्ती, बेतवा बता दी। झील भी स्थलाकृति है, तो झील में हम भोज जो कि आर्द्र भूमि में भी सम्मिलित है उसे बता सकते हैं। मैदान एक स्थलाकृति है, तो नर्मदा का मैदान हाँ हालांकि है छोटा है लेकिन नाम तो हम लिख सकते हैं। मध्य भारत का जलोढ़ मैदान जो कि चंबल से निर्मित हुआ। नेक्स्ट भ्रंश घाटी हम बता सकते हैं, नर्मदा सोन घाटी को हम भ्रंश घाटी मानते हैं। गुफाएं भी स्थलाकृति में सम्मिलित होती हैं, तो भीम बैटिका, उदयगिरी, भर्तृहरि की गुफा आदि को आप बता सकते थे। नेक्स्ट है जलप्रपात, चूँकि यह भी एक स्थलाकृति है तो कपिल धारा, दुग्ध धारा, चचाई आदि जलप्रपात के नाम हम लिख सकते हैं। नेक्स्ट वन संपदा, चूँकि स्थलाकृति के परिणाम स्वरूप ही वन संपदा का निर्माण होता है तो इसे भी हम बता सकते थे। इसमें हमने दो तीन पॉइंट एडिंग में लिए हैं। देश में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर वन मध्य प्रदेश में मिलती हैं, सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान भी मध्य प्रदेश में है और अभ्यारण्यों की बहुलता भी मध्य प्रदेश में है। इस तरह इस क्वेश्चन की हम मेन बॉडी लिख सकते थे। अधिकांश लोगों ने जो क्वेश्चन लिखा है वह पर्वत पठार तक सीमित रहे और उन्होंने तापमान, वर्षा, मानसून, इन जो भौगोलिक दशाएं हैं उन पॉइंटों को इस क्वेश्चन में ऐड कर दिया है। इसके जो निष्कर्ष हैं हम लिख सकते थे, उपरोक्त भौगोलिक स्थलाकृतियाँ मध्य प्रदेश को प्राकृतिक एवं आर्थिक रूप से समृद्ध बनाने में योगदान देती हैं। यह क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले हम इसका प्रश्न देख लेते हैं कि यह क्या था। प्रश्न हमने पूछा था, भारत अलवण जल फ्रेश वाटर संसाधनों से संपन्न है, समालोचना पूर्वक परीक्षण कीजिए कि क्या कारण है कि भारत इसके बावजूद जलाभाव से ग्रसित है। पहले हमें बताना है कि भारत में स्वच्छ जल के स्रोत अत्यधिक हैं, उसके उपरांत हमें बताना है फिर भी क्यों भारत जलाभाव से ग्रसित है। इसका हम भूमिका देखेंगे। भारत में विश्व का 2.45 स्थलीय भाग है, जबकि जल संसाधन का 4% भाग विद्यमान है, अर्थात लगभग 2.5% स्थलीय भाग होने के बावजूद भी 4% जल भारत में विद्यमान है। अब क्या-क्या फ्रेश वाटर के स्रोत भारत में हैं हम उन्हें देख लेते हैं। पहला स्रोत नदियाँ, नदियों में स्वच्छ जल मिलता है। झील, तालाब, लैगून जो कि छिक गया है जिनका पानी, पश्च जल, भूमिगत जल और वर्षा जल, यह भारत में फ्रेश वाटर के प्रमुख स्रोत हैं। आप इनमें थोड़ा-थोड़ा पॉइंट बता सकते हैं। नदियों में नदियों के नाम लिख सकते हैं, झील तालाब में उनके नाम लिख सकते हैं, लैगून के नाम लिख सकते हैं, टिटी वो आप लिख सकते हैं इसमें चिल्का झील।
पश्च जल का उदाहरण बता सकते हैं और भूमिगत का जल का आपके पास कोई डाटा हो वो लिख सकते हैं। और साथ ही साथ वर्षा जल, वर्षा जल में आप बता सकते हैं कि भारत मानसूनी प्रदेश में अवस्थित है, यहाँ पर कितनी वर्षा होती है। अब हमें बताना था क्वेश्चन का सेकंड पार्ट, जलाभाव से ग्रसित होने के कारण। सबसे बड़ा कारण विशाल जनसंख्या का आवास। देखिए भारत में हमने पहला पॉइंट देखा, पहला जो डाटा देखा कि लगभग ढाई परसेंट स्थलीय भाग है और उसके बावजूद भी चार परसेंट जल है। लेकिन जो महत्वपूर्ण डाटा यह है कि विशाल जनसंख्या लगभग सोलह दशमलव पाँच परसेंट विश्व की जनसंख्या का भारत में रहती है, तो स्वाभाविक है कि जल स्वतः ही कम हो जाएगा। पहला महत्वपूर्ण यह कारण था। सेकंड, उद्योगों एवं किसानों द्वारा जल का अत्यधिक विदोहन। उद्योगों में अत्यधिक मात्रा में जल का उपयोग होता है, किसानों द्वारा सिंचाई में अत्यधिक मात्रा में जल का प्रयोग किया जाता है। यह कौन बता रहा है? यह एक भारत की प्राकृतिक संसाधन रिपोर्ट जारी होती है, उसमें बताया गया। बढ़ता औद्योगिकीकरण एवं शहरीकरण भी जलाभाव से ग्रसित होने के कारण होता है। जल का अवैज्ञानिक दोहन, अर्थात किस रूप में हमें इसे प्रयोग करना चाहिए वह हम नहीं जानते, हमारी जो तकनीक है वह अभी भी पिछड़ी हुई है। जल शोधन की तकनीकों का अभाव, अर्थात भारत में जो खारा जल है या फिर लवणीय जल है उसे शुद्ध करने की अभी भी जो तकनीक है वो पिछड़ी हुई है या तकनीक है ही नहीं। सिंचाई की आधुनिक तकनीकों की कमी, बढ़ता जल प्रदूषण, जागरूकता की कमी। सिंचाई की आधुनिक तकनीक की कमी है वो कैसे कि हम जो ड्रिप सिंचाई है, स्प्रिंकल सिंचाई है, उनके बारे में हमें अभी ज़्यादा ज्ञान नहीं है। इस सिंचाई में क्या होता है कि आपको लाभ तो अधिक होता है और जल का प्रयोग अत्यधिक कम होता है, फिर भी हमारे पास वह तकनीक अभी अधिक मात्रा में उपलब्ध नहीं है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था, मध्य प्रदेश के वनों का भौगोलिक वर्गीकरण हमें बताना था। इसमें हमने भूमिका दी है, मध्य प्रदेश वन संपदा की दृष्टि से एक समृद्ध राज्य है। भौगोलिक वर्गीकरण पर हमने चार भागों में इसे बांटा है। देखिए कई लोगों ने इसमें तीन भागों में भी बांटा है, वह भी सही है, लेकिन एक चतुर्थ डिवीजन भी भौगोलिक आधार पर मिलता है, आप उसे भी ऐड कर सकते हैं। चार भाग कौन-कौन से हैं? उष्णकटिबंधीय आर्द्र पतझड़ वन फर्स्ट, सेकंड उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन, थर्ड उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन और लास्ट है उपार्द्र पहाड़ी वन। ये चार डिवीजन देखे और चारों को हमने मैप में बता दिया। उत्तर भारतीय उत्तर मध्य प्रदेश के क्षेत्र में कांटेदार वन, मालवा वाले क्षेत्र में शुष्क पतझड़ वन वन और जो हमारा बालाघाट छिंदवाड़ा वाला क्षेत्र है, सतपुड़ा वाला क्षेत्र है, आर्द्र पर पतझड़ वन यहाँ मिलते हैं। और साथ ही साथ सतपुड़ा की जो चोटियाँ हैं वहाँ पर आपको उपार्द्र वन देखने को मिलते हैं। अब चारों जो डिवीज़न है उनको आप थोड़ा थोड़ा समझा दीजिए। देखिए सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन था, उसमें फैक्ट या बोलें आपने शब्द बहुत कम लिखे हैं, उसके उपरांत भी ये दो पेज में चला गया और लगभग आपने इसका रिलेटेड सारा डाटा कवर भी कर लिया। इसे किस तरह आप समझा सकते हैं? आप बत-, वर्षा बता दीजिए कि कितनी वर्षा इन वनों में होती है। आर्द्र पतझड़ वन में 120 सेंटीमीटर से अधिक, इनका क्षेत्र हम बता देंगे छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट और कौन-कौन से वृक्ष इसमें मिलते हैं, साल, सागौन। उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन की हम बात करें तो वर्षा यहाँ पर 70 से 100 सेंटीमीटर होती है। क्षेत्र खंडवा, हरदा, भोपाल, सागर हैं। वृक्ष सागौन, आम, जामुन। उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन की बात करें, वर्षा इनमें 50 से 75 सेंटीमीटर होती है। इनके क्षेत्र की बात करें तो उत्तर पश्चिमी मध्य प्रदेश, चंबल घाटी वाला क्षेत्र और वृक्ष की बात करें कीकर, बबूल, नीम, खेजरी, ऐसे वन जिनके लिए कम पानी की आवश्यकता होती है। और लास्ट थे हमारे उपार्द्र पहाड़ी वन, तो यह वन सतपुड़ा एवं विंध्यन की ऊंची चोटियों पर मिलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था, मध्य प्रदेश से 1 नवंबर 2000 को छत्तीसगढ़ को पृथक कर अलग राज्य बनाया गया। यह तो हमने भूमिका बताई। क्वेश्चन था हमारा कि मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ के अलग होने के पश्चात मध्य प्रदेश को क्या-क्या हानि हुई, तो उन्हें हम अलग-अलग भाग के रूप में देखेंगे। मध्य प्रदेश को हुई हानियाँ भौगोलिक क्षेत्र के आधार पर तो पूर्व में मध्य प्रदेश क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य था, वर्तमान में सेकंड नंबर पर है, तो हमें भौगोलिक दृष्टि से नुकसान हुआ। सेकंड आर्थिक, आर्थिक क्षेत्र तो लगभग 70% खनिज छत्तीसगढ़ को प्राप्त हुए। राजस्व विभाजन हो गया, ऊर्जा हानि हुई, अर्थात अधिकांश कोयला जो है वो छत्तीसगढ़ में चला गया। यह हमें आर्थिक दृष्टि से हानि हुई। प्रशासनिक क्षेत्र की बात करें तो सोलह लगभग सो लगभग क्या सोलह जिले छत्तीसगढ़ को दिए गए। इस तरह हमें प्रशासनिक, प्रशासनिक हानि हुई। प्राकृतिक संसाधनों की बात करें तो बृहद वन क्षेत्र अर्थात एक बड़ा वन क्षेत्र छत्तीसगढ़ में है, तो उस रूप में हमें हानि हुई। और अनेक नदियों का जो उद्गम है वो छत्तीसगढ़ से होता है, तो वह भी एक हमारी हानि रही। सामाजिक क्षेत्र की बात करें तो देखिए कहीं ना कहीं राज्यों का विभाजन राष्ट्रीय एकता में अवरोधक का कार्य करता है। सेकंड, जनजातीय संस्कृति की हानि भी मध्य प्रदेश को हुई, अर्थात बड़ा जनजा बड़ी जनजातीय संस्कृति छत्तीसगढ़ में चली गई। राजनीतिक क्षेत्र की बात करें तो संसदीय एवं विधानसभा क्षेत्रों में विभाजन हो गया और कई संसदीय विधानसभा क्षेत्र छत्तीसगढ़ में चले गए। इस तरह विभिन्न क्षेत्रों में हुई हानि को हमने देखा।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था, मध्य प्रदेश में वन क्षरण के प्रमुख कारण क्या हैं, इन्हें हमें बताना था। हम देखते हैं क्या हमने लिखा है। पहले हम इसकी भूमिका देखेंगे। मध्य प्रदेश को देश में वन क्षेत्र के मामले में प्रथम स्थान प्राप्त है, परंतु मध्य प्रदेश में वन क्षरण एक प्रमुख समस्या बनी हुई है। इस तरह हमने इसकी भूमिका बता दी। अब क्या-क्या कारण है वन क्षरण के, वह हमने देखे। वन क्षेत्रों का कृषि भूमि में परिवर्तन, अर्थात जो वन क्षेत्र पहले थे अब उन्हें काट कर वहाँ पर कृषि होने लगी है। सेकंड, वनाग्नि, जिसे हम दावानल भी कहते हैं, अर्थात वनों में लगने वाली आग भी इसकी प्रमुख समस्या है। स्थानांतरित स्थानांतरीय कृषि या झूम कृषि, यह क्या होती है? तो वनों को काट कर उस पर कृषि कर लेना और कुछ समय, समय बाद उस क्षेत्र को छोड़ देना और नए क्षेत्र के वनों को पुनः काटना लगना, यह स्थानांतरीय कृषि या झूम कृषि के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वनों का चारागाहों में परिवर्तन, अर्थात जो वन क्षेत्र था अब वह चारागाह की भांति उपयोग किया जा रहा है और उनको पशु चारण के लिए उपयोग में लाया जा रहा है। अतिचारण भी वन क्षरण की प्रमुख समस्या है। नेक्स्ट, घरेलू उपयोग हेतु लकड़ी प्रयोग, अर्थात बृहद मात्रा में घरेलू ईंधन के लिए वनों का कटाई, वनों की कटाई की जाती है, तो इस तरह वन क्षरण होता है। नेक्स्ट, व्यापारिक उपयोग हेतु वृक्ष कटाव, अर्थात व्यापारिक उद्देश्य इमारती लकड़ी प्राप्त करने के उद्देश्य से भी वनों का क्षरण बड़ी मात्रा में किया जाता है। नेक्स्ट, बहुउद्देशीय योजनाएं। बहुउद्देशीय योजनाएं क्या, इनमें बड़ी मात्रा में बड़े-बड़े बांध का निर्माण किया जाता है, जिससे एक बृहद मात्रा के या बृहद क्षेत्र के जो वन हैं वो जलमग्न हो जाते हैं। जलमग्न हो जाने के पश्चात वह धीरे-धीरे नष्ट होने लगते हैं। वनभक्षी कीट भी एक समस्या है। और लास्ट, सूखा। सूखे में क्या, वर्ष दो हज़ार उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ इकहत्तर और उन्नीस सौ पचहत्तर में पड़े सूखे से बृहद मात्रा में वनों का क्षरण देखने को मिला था। इस तरह यह क्वेश्चन हमने देखा। देखिए यह क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, आप इसे नोट डाउन भी कर लें और याद भी करते चलें। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था, प्रायद्वीपीय भारत की नदियों की विशेषताएं हमें बताना था। भूमिका हम इसमें लिखेंगे, यह नदी तंत्र अत्यधिक प्राचीन है। इन नदियों का उद्गम अरावली, सतपुड़ा, पश्चिमी घाट पर्वत आदि से होता है। यह इसकी हमने भूमिका देखी। अब किस तरह हम इसे लिख सकते थे, देखिए पहले के टेस्ट में हमने फर्स्ट टेस्ट जो geography का था उसमें आपको दिया था प्रायद्वीपीय भारत की नदियां एवं हिमालय की नदियों में अंतर बताना था। वहां हमने model answer भी आपको दिया था और एक आधार के आधार आधार देकर इनमें अंतर डिवाइड किए थे। तो आप वही आधार जो थे उनके साथ इनकी विशेषताएं लिख सकते थे, लेकिन अधिकांश स्टूडेंट ने अभी भी वैसा नहीं किया। तो मैं आपसे अनुरोध करना चाहूँगा कि आप जो पुराने जितने भी model answer के डिस्क्रिप्शन हैं उन्हें ज़रूर देखें, क्योंकि यह आपको वह क्वेश्चन तो सॉल्व करने की शक्ति देंगे ही देंगे, साथ ही साथ उससे रिलेट करके यदि कोई दूसरा क्वेश्चन भी आता है तो आप उसे भी अच्छे से लिख सकते हैं। क्या विशेषताएं इसकी हो सकती हैं? पहली विशेषता, अधिकतर नदियां वर्षाधीन हैं, अर्थात वर्षा के पानी पर आधारित होती हैं, तो इस तरह यह सदा नीरा नहीं है। सदा नीरा अर्थात वर्ष भर जिन नदियों में पानी बना रहता है उन्हें सदा नीरा कहते हैं। वर्षाधीन होने के कारण एक मौसम विशेष अर्थात गर्मियों के दिनों में इनमें पानी समाप्त हो जाता है। सेकंड विशेषता, यह नदियां प्रौढ़ अवस्था में हैं, अर्थात इन्हें एक लंबा समय हो चुका है और इनकी जो अवस्था है अब प्रौढ़ अवस्था है। इनकी ढाल प्रवणता अत्यधिक निम्न है, अर्थात कम ढाल प्रवणता इनमें देखने को मिलती है। ये नदियां चौड़ी होती हैं एवं उथली घाटी में प्रवाहित होती हैं, अर्थात इनकी घाटी जो है वो चौड़ी होगी और उथली होगी, ज़्यादा गहरी नहीं होगी। ये नदियां अनेक जलप्रपात बनाती हैं, क्योंकि पठारी क्षेत्र में प्रवाहित होती हैं, फलस्वरूप अनेक जलप्रपात यहाँ देखने को मिलते हैं। उदाहरण के लिए आप जोग या गरसुप्पा का नाम भी यहाँ लिख सकते थे। अधिकांश नदियाँ पश्चिम से पूर्व बहती हैं। इसमें हम अपवाद देखें तो नर्मदा ताप्ती को आप छोड़ दीजिए, उसके अलावा जो प्रायद्वीप भारत की अधिकांश नदियां हैं या बड़ी नदियां हैं वह पश्चिम से पूर्व की ओर प्रवाहित होती हैं। विसर्प एवं गोखुर झील का निर्माण नहीं करती, गॉर्ज एवं कैनियन का निर्माण नहीं करती। यह इनकी कुछ मुख्य विशेषताएं हमने देखी। अन्य विशेषताएं भी बता सकते हैं। जहाज रानी के लिए उपयुक्त नहीं है। उपयुक्त क्यों नहीं है? क्योंकि इनकी गहराई कम है, जल वर्ष भर नहीं बना रहता, फलस्वरूप यह जहाज जहाज रानी के लिए उपयुक्त नहीं है। सेकंड, अनुवर्ती अपवाह प्रणाली का पालन यह नदियां करती हैं। थर्ड, अन्य विशेषता में है यह नदियां छोटे डेल्टा बनाती हैं। देखिए, जब कोई क्वेश्चन आप एक दो हेडिंग देकर लिखते हैं, मुख्य विशेषता एवं अन्य विशेषता, तो यह आपकी मार्किंग पर पॉजिटिव इफेक्ट डालता है। कहीं ना कहीं इस तरह का पॉइंट आपका हाफ या वन मार्क्स बढ़ा देता है। तो आप हो सके क्वेश्चन में इस तरह से लिख सकते हैं तो अवश्य ही लिखें। कुछ स्टूडेंट्स ने इस तरह से लिखा है तो उनको मार्क्स भी अच्छे मिले हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था उज्जैन भगदड़।
कब हुई, दिनांक बता, देखिए किस तरह आप इसको लिख सकते थे। कई लोगों ने इसको थ्योरी वाइज लिखा है, तो आप यहाँ थ्योरी से बचकर इसको पॉइंट की हेडिंग देकर लिख सकते थे। दिनांक आपने बता दी 15 जुलाई उन्नीस सौ छियानवे, मौनी अमावस्या को महाकालेश्वर मंदिर, उज्जैन, मध्य प्रदेश। इतना हमने डाटा दे दिया। घटना क्या थी, तो महाकालेश्वर मंदिर के गर्भगृह में भगदड़ मची, जिससे वहां के कई लोग हताहत हुए। प्रकार क्या था, तो यह एक मानवीय घटना थी या मानव निर्मित आपदा थी। कारण कृष्ण जांच आयोग के अनुसार, अर्थात जो गठित किया गया था एक आयोग इसकी जांच के लिए, उसने क्या कारण इस घटना के बताए थे, हम वही कारण बता देंगे। पहला कारण, सकरे रास्तों में घुटने घुटन व घबराहट के कारण भागदौड़ हुई, अर्थात जो रास्ते थे वो सकरे थे, फलस्वरूप वहाँ घुटन हुई, घबराहट हुई और भागदौड़ मच गई। क्षमता से अधिक दर्शनार्थी, अर्थात वहाँ उस वर्ष जो क्षमता थी वहाँ की महाकालेश्वर मंदिर की, उससे अधिक दर्शनार्थी आ गए थे। भीड़ नियंत्रक तंत्र की कमी थी और जो मुख्य कारण इसका था वह यह था कि मंदिर के द्वार देरी से खुलना, अर्थात जिस समय खुलना था उससे थोड़े से लेट खुले, फलस्वरूप बाहर अत्यधिक मात्रा में शरणार्थी सॉरी दर्शनार्थी एकत्रित हो गए थे। फलस्वरूप एक साथ उनमें अंदर गर्भगृह में प्रवेश किया और घबराहट व घुटन महसूस हुई, फलस्वरूप भगदड़ हो गई। परिणाम क्या हुआ, लगभग 35 श्रद्धालुओं की इसमें मृत्यु हुई और लगभग 300 श्रद्धालु घायल हुए। भविष्य की राह हम यहाँ बता सकते हैं कि पूर्व में ही प्रभावी नियंत्रण तंत्र की व्यवस्था रखनी चाहिए ताकि इस तरह की कोई घटनाएं अब ना हो। नेक्स्ट या बोलें लास्ट सिक्स मार्क्स क्वेश्चन हमारा था, मध्य प्रदेश की जनजातियों की आर्थिक समस्याएं बताइए एवं उनके समाधान प्रस्तुत कीजिए। तो यहाँ भी कई लोगों ने क्वेश्चन का एक ही भाग अटेम्प्ट किया, उन्होंने आर्थिक समस्याएं तो उनकी बता दी लेकिन उनके समाधान प्रस्तुत नहीं किए। मध्य प्रदेश जनजाति बहुल्य राज्य है, यहाँ की जनजातियाँ निम्न आर्थिक समस्याओं का सामना कर रही हैं। क्या-क्या आर्थिक समस्याएं हैं वह हम बता देंगे। पहला, झूम कृषि। इन्हें झूम कृषि करने के लिए यह बाध्य हैं क्योंकि इनके पास कोई स्वामित्व वाली भूमि नहीं है। झूम कृषि यह करती हैं, फलस्वरूप इनकी जो भूमि उर्वरता है वह कमज़ोर हो जाती है और कम उर्वरता, कम उत्पादन यह प्राप्त कर पाती हैं। सिंचाई के ज्ञान का अभाव है, फलस्वरूप अधिक उत्पादन यह प्राप्त नहीं कर पाती। और थर्ड है भूमि स्वामी ना होना, अधिकांश जनजातियों के पास स्वयं की भूमि नहीं है। फोर्थ है परंपरागत खेती करना, अर्थात अभी भी जनजातियों के पास आधुनिक कृषि तकनीकों का अभाव है।
पशुओं की गुणवत्ता ना होना, अर्थात इनके पास जो पशु हैं वह निम्न गुणवत्ता के हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट है वनोपज का सही मूल्य ना मिलना। वनोपज को एकत्रित करना, उन्हें बेचना इनका मुख्य व्यवसाय है, परंतु इन्हें वनोपज का उचित मूल्य नहीं मिलता। सरकार भी वनोपज के लिए एक निश्चित मूल्य निर्धारित नहीं करती। ऋणग्रस्तता इनकी प्रमुख समस्या है। वन नियमों की बाध्यता, अनेक समय समय पर सरकार वन नियम लाती है और वन नियमों के कारण इन्हें जनजातियों को अनेक तरह के पाबंदों का, इनकी जो कार्य हैं वनों के अंदर उन पर कई तरह के पाबंद लगा दिए जाते हैं। नेक्स्ट है साहूकारों द्वारा शोषण, क्योंकि यह साहूकारों से अपनी आवश्यकता के लिए ऋण लेते हैं, फलस्वरूप उसके पश्चात इनका शोषण साहूकार द्वारा किया जाता है। सामाजिक योजनाओं का उचित लाभ ना मिलना। देखिए देश में कई योजनाएं लाती हैं, भूमि पर आने से पहले ही वह भूमिगत हो जाती हैं, फलस्वरूप जिसके लिए यह योजना बनाई गई थी उसे इसका लाभ नहीं मिल पाता। निम्न प्रति व्यक्ति आय इनकी है। शिक्षा व स्वास्थ्य का निम्न स्तर भी है। देखिए जब शिक्षा का स्तर बढ़ेगा, स्वास्थ्य का स्तर बढ़ेगा, तो स्वतः ही वह अच्छे रोजगार के लिए उन्मुख हो जाएंगे और उनकी आर्थिक दशाओं में सुधार होने लगेगा। तो हम समाधान जब प्रस्तुत करेंगे तो पहला पॉइंट ही यही देंगे कि हमें उनके मध्य शिक्षा का प्रसार करना होगा, उनके मध्य जागरूकता लानी होगी और सामाजिक उत्थान जैसे कार्य हमें करने होंगे। सेकंड, कौशल शिक्षा अर्थात उन्हें टेक्निकल शिक्षा, स्किल डेवलपमेंट जैसी शिक्षा आदि देनी होगी और उन्हें स्थायी रोजगार में लगाना होगा। थर्ड, कृषि भू स्वामित्व दिया जाना चाहिए। उनके पास जो भूमि स्वामित्व नहीं है, सरकार द्वारा सामाजिक उत्थान कार्यक्रमों के द्वारा उन्हें थोड़ा सा या जिस मात्रा में संभव हो भू स्वामित्व उपलब्ध कराना चाहिए। सब्सिडी की व्यवस्था उनके लिए की जाए और यह सुनिश्चित करना कि जो सामाजिक उत्थान योजना का लाभ लाभार्थी को ही मिले, अर्थात जिसके लिए योजना लाई गई थी उसी व्यक्ति को उस योजना का लाभ मिले, यह सुनिश्चित होना चाहिए। इस तरह यह हमारे सिक्स मार्क्स क्वेश्चन हुए। अब हम फिफ्टीन मार्क्स क्वेश्चन देखेंगे। तो पहले इसका क्वेश्चन देख लेते हैं कि हमने क्या फिफ्टीन मार्क्स क्वेश्चन में लिया था। पहला हमारा क्वेश्चन था, मध्य प्रदेश के गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधनों का वर्णन करते हुए इनके समक्ष उपस्थित चुनौतियों का उल्लेख कीजिए। तो यहाँ अनेक लोगों ने गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत बता दिए, लेकिन यहाँ भी वह क्वेश्चन के दूसरे भाग को भूल गए कि क्या-क्या चुनौतियाँ उसके समक्ष विद्यमान हैं, वह भी हमको बतानी थी।
इसे हम पहले भूमिका बताएंगे। तो ऐसा ऊर्जा स्रोत जिनका प्रयोग कुछ समय पूर्व ही शुरू किया गया है और जो पर्यावरणीय रूप से हानिकारक नहीं होते, अर्थात जिनका पुनर्नवीकरणीकरण किया जा सकता है, गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत कहलाते हैं। इस तरह हमने यह लिखा। आगे लिखा, मध्य प्रदेश गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोतों की दृष्टि से अग्रणी राज्य है। इसके विकास हेतु 25 अगस्त उन्नीस सौ बयासी को मध्य प्रदेश में ऊर्जा विकास निगम की स्थापना की गई। यह हमने इसकी एक भूमिका देखी। अब मेन बॉडी में राज्य के गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत क्या-क्या हैं उन्हें हम बता देंगे। देखिए, ऊर्जा गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत कई अनेक होते हैं, लेकिन हमने पूछा था मध्य प्रदेश के गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत, तो आप उनको भी ना लिखें जो कि मध्य प्रदेश में जिनका उत्पादन होता ही नहीं है। अनेक लोगों ने इसे सिर्फ गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत समझ लिया और सारे जो स्रोत हैं उनको बता दिया, चाहे मध्य प्रदेश में उनका उत्पादन हो ही ना रहा हो। कौन-कौन से गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत मध्य प्रदेश में है? सौर ऊर्जा, बायोगैस संयंत्र, पवन ऊर्जा, बायोमास ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा। यह हमने ये देखे। सौर ऊर्जा को हम बता देंगे। देखिए एक महत्वपूर्ण बात, सौर ऊर्जा को आप सिक्स, मध्य प्रदेश में सौर ऊर्जा को आप सिक्स मार्क्स में कंप्लीट करते या फिफ्टीन मार्क्स के अकॉर्डिंग भी कंप्लीट कर लें, क्योंकि इस वर्ष इससे प्रश्न बनने की अत्यधिक संभावना है। वो क्यों है आप समझ रहे होंगे, रीवा सोलर पावर प्लांट की वजह से। सौर ऊर्जा किस तरह हम लिख सकते थे? मध्य प्रदेश उष्णकटिबंधीय जलवायु प्रदेश में होने के कारण सौर ऊर्जा की असीम संभावना है। देखिए, सौर ऊर्जा का उत्पादन वहाँ होता है जहाँ सूर्य की प्रकाश अत्यधिक मात्रा में मिले। चूँकि मध्य प्रदेश उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में है, कर्क रेखा मध्य प्रदेश से गुजरती है, फलस्वरूप यहाँ सौर ऊर्जा की असीम संभावनाएं विद्यमान हैं। सेकंड, उत्पादन में देश में चौथा स्थान मध्य प्रदेश का है, अर्थात सौर ऊर्जा उत्पादन में मध्य प्रदेश चतुर्थ स्थान देश में रखता है। उत्पादन क्षमता कितनी है इसकी? तो 1116 मेगावाट ऊर्जा उत्पादन क्षमता सौर ऊर्जा की मध्य प्रदेश में विद्यमान है। विकास हेतु 2012 में नवीन सौर ऊर्जा नीति मध्य प्रदेश द्वारा लागू की गई। अब प्रमुख प्लांट हम देख लेते हैं सौर ऊर्जा के, तो Rewa ultra mega solar plant Madhya Pradesh के, मध्य प्रदेश में एशिया का सबसे बड़ा सोलर प्लांट है, जिसकी क्षमता 750 मेगावाट है। सेकंड, देश का प्रथम सौर ऊर्जा जो संयंत्र था वह इंदौर के कस्तूरबा ग्राम में स्थापित हुआ था। थर्ड, वेलस्पन सौर परियोजना जो कि 130 मेगावाट की है, नीमच में है। और देश का प्रथम सौर ऊर्जा पार्क जो है वो राजगढ़ में स्थापित हुआ। सौर ऊर्जा संचालित टेलीफोन एक्सचेंज जो सुविधा है वह शिवपुरी में शुरुआत की गई। और लास्ट, सुवासरा सौर ऊर्जा प्लांट 250 मेगावाट का यह है, मंदसौर जिले में अवस्थित है।
इस तरह हमने सिक्स मार्क्स के अकॉर्डिंग भी सौर ऊर्जा को देख लिया है। नेक्स्ट हमारा जो गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत है वह है पवन ऊर्जा। कुल उत्पादन क्षमता मध्य प्रदेश की देखें तो 2520 मेगावाट है। उत्पादन में देश में सातवां स्थान है और सर्वप्रथम उन्नीस सौ पंचानवे में जाम गोदरानी जो कि देवास में है में चौंसठ पवन चक्कियाँ स्थापित की गईं। मध्य प्रदेश में जो सर्वाधिक सर्व सर्वप्रथम है उन्नीस सौ पंचानवे में जाम गोदरानी देवास में चौंसठ पवन चक्कियों की स्थापना की गई थी। सर्वाधिक पवन संयंत्र रतलाम जिले में मिलते हैं। अन्य क्षेत्र की बात करें, इंदौर, देवास, मंदसौर, राजगढ़, आगरमालवा आदि में अनेक पवन चक्कियाँ लगाई गई हैं। मध्य प्रदेश के पठारी एवं उच्च प्रदेश तथा वायु की औसत गति पवन ऊर्जा हेतु अनुकूल दशाएं उपलब्ध कराते हैं। चूँकि उच्च स्थानों पर या पहाड़ी क्षेत्रों पर पवन ऊर्जा उत्पादन आसान होता है, फलस्वरूप मध्य प्रदेश भी इस दृष्टि से अनुकूल है। नेक्स्ट हमारी ऊर्जा है बायोमास ऊर्जा। बायोमास ऊर्जा के अनेक स्रोत वन, कृषि, पशु तथा अन्य बायो अपशिष्टों को ईंधन के रूप में परिवर्तित कर इसका प्रयोग किया जाता है। यह हमारी बायोमास ऊर्जा होती है। वर्तमान उत्पादन 45 मेगावाट 2017 का यह डाटा है, किया जा रहा है मध्य प्रदेश में। इसमें अगर इसके उदाहरण देखें कि कौन-कौन से संयंत्र हैं तो धान की भूसी आधारित संयंत्र धार में है, अपशिष्ट ऊर्जा संयंत्र खरगोन में है, शहरी कचरे से गैस निर्माण का जो संयंत्र है वो भोपाल में है, यह आपके भानपुर साइड है। और मध्य प्रदेश का प्रथम बा, बायोमास संयंत्र बैतूल में अवस्थित है। इस तरह हमने बायोमास ऊर्जा देखा। नेक्स्ट बायोगैस संयंत्र, तो ग्रामीण क्षेत्र में एलपीजी का विकल्प बायोगैस संयंत्र को माना जाता है। इसमें गोबर गैस का प्रयोग किया जाता है। क्या होता है इसमें, तो गोबर को एकत्रित कर गैस ईंधन निर्मित की जाती है। राज्य में इक्कीस दशमलव एट जीरो हजार पारिवारिक बायोगैस संयंत्रों की स्थापना हाल ही में की गई है। इस तरह आप इसको लिख सकते थे। नेक्स्ट गैसीय फायर, यह भी एक गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत है। इसमें लकड़ी कटाई से निकले बुरादे से विद्युत निर्माण किया जाता है और इस क्षेत्र में जो मध्य प्रदेश का वन विकास निगम है वह कार्यरत है। नेक्स्ट हमने लिखा है भूतापीय ऊर्जा, तो भांडेर दतिया हम पढ़ते ही हैं इसके लिए, तो यह इस तरह हमारे गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत हुए। अब सेकंड पार्ट क्वेश्चन का था, इसकी चुनौतियां हमें बताना था। क्या चुनौतियां हैं? मजबूत नीतिगत ढांचे का अभाव, अर्थात गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत के लिए कोई मजबूत नीति देश में, मध्य प्रदेश में नहीं है। अपेक्षाकृत महंगी जो ऊर्जा होती है पर गैर परंपरागत, वह अन्य ऊर्जा की तुलना में महंगी होती है। थर्ड, पारेषण और वितरण में हानि। पारेषण अर्थात परिवहन, वितरण अर्थात विभिन्न स्थानों में इसके बांटने में अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा की हानि हमें देखने को मिलती है। नेक्स्ट है, नवीन तकनीक का अभाव है और नवीन तकनीक जो है भी वह भी अत्यधिक महंगी है। जन जागरूकता का अभाव अर्थात लोगों को अभी गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोतों का ज्ञान नहीं है, उन्हें इसके लाभों का ज्ञान नहीं है। पर्यावरण को हानि भी इससे होती है, वह कैसे कि जो गैर परंपरागत स्रोत हैं उनमें कई स्रोत मीथेन गैस का उत्पादन करते हैं और methane gas green house gas होती है, फलस्वरूप वह वायुमंडल के तापमान में वृद्धि करती है और भूतापन देखने को हमें मिलता है। विद्युत की चोरी भी एक, एक इसकी प्रमुख समस्या है। इस तरह तो हमने यह लिखा और लास्ट में हम इसका निष्कर्ष देख सकते हैं। मध्य प्रदेश में गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधनों के मामले में अग्रणी राज्य है। मध्य प्रदेश गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधनों के मामले में अग्रणी राज्य है और भविष्य में भी अनेक संभावनाएं विद्यमान हैं। इसकी प्रमुख चुनौतियों को दूर कर हमें इसे पर्य इस जो जिसे हम पर्यावरणीय मित्र ऊर्जा कहते हैं, तो इस पर्यावरणीय मित्र ऊर्जा स्रोत का और अधिक विकास करना होगा। इस तरह हम इस क्वेश्चन को लिख सकते थे। देखिए हमने इसे डायग्राम, फ्लो डायग्राम के माध्यम से लिखा है और लगभग साढ़े तीन पेज में यह क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया है। आप इसके वर्ड गिनेंगे तो लगभग 250 के अराउंड ही होंगे, लेकिन एग्जामिनर को यह क्वेश्चन साढ़े तीन पेज में दिखेगा तो निश्चित तौर पर वह अच्छी मार्क्स मार्किंग करने के लिए आतुर रहेगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था, भारत की भौगोलिक विविधता हमें बताना थी और इसे क्यों उपमहाद्वीप कहा जाता है यह भी बताना था। भूमिका हम लिखेंगे, भारत भौगोलिक दृष्टि से विविधता संपन्न है। इसका अक्षांशीय विस्तार 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश है। यहाँ विश्व की लगभग सभी भौगोलिक दशाएं विद्यमान हैं। भौगोलिक विभाजन हमने पूछा था तो वह बता देंगे। इसे पांच भागों में हम बांटते हैं। उत्तर पर्वतीय प्रदेश, सेकंड उत्तर का विशाल मैदान, थर्ड प्रायद्वीपीय पठार, फोर्थ तटीय मैदान और फिफ्थ है द्वीप एवं द्वीप समूह। आप इसे मैप में बता सकते हैं। हमने चारों पांचों चीज़ों को मैप में लोकेट कर दिया है। देखिए मैप जहां संभव हो आपको geography में वहां मैप देना ही देना होता है, यह आपकी मार्किंग को बढ़ाता है।
अब जो भाग हमने देखे उन्हें हम वर्णित कर देंगे। पहला भाग था उत्तर का पर्वतीय प्रदेश। तो आप उत्तर का पर्वतीय प्रदेश बताएंगे। इसे तीन भागों में बांटा गया है, ट्रांस हिमालय, हिमालय प्रदेश और पूर्वी पहाड़ियाँ। ट्रांस हिमालय में आपको काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल श्रेणियाँ मिलती हैं। हिमालय प्रदेश में महान हिमालय, मध्य हिमालय, शिवालिक, कुछ चोटियाँ हम बता देंगे, माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा। और पूर्वी पहाड़ियों में आप मिसमी, पटकाई बुम, नागा, कोहिमा, मणिपुरी, मिजो आदि को लिख सकते थे। सेकंड हमारा था उत्तर भारत का विशाल मैदान। तो इसे भी हमने चार भागों में बांटा है, गंगा का मैदान, ब्रह्मपुत्र का मैदान, मरुस्थलीय प्रदेश और पंजाब हरियाणा का मैदान। आप सभी के क्षेत्र बता दीजिए। गंगा का मैदान उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल में, ब्रह्मपुत्र का मैदान असम, बांग्लादेश में, मरुस्थलीय प्रदेश जो है आपका राजस्थान, गुजरात में, और पंजाब हरियाणा का मैदान पंजाब एवं हरियाणा में मिलता है। चाहे तो आप इनका निर्माण भी बता दीजिए कि किसका निर्माण किन नदियों से हुआ है। थर्ड है प्रायद्वीपीय पठार एवं पर्वत। पठार अलग बता देंगे हम, पर्वत अलग बता देंगे। पठार में दक्कन का पठार, मालवा का पठार, छोटा नागपुर पठार, बुंदेलखंड पठार, मेघालय का पठार और अनेक पठार जो हैं उनके नाम आप लिख सकते थे। क्वेश्चन की डिमांड के अनुसार आप यहाँ लिख सकते हैं। पर्वत, अरावली पर्वत, विंध्याचल, सतपुड़ा, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट और अन्य सारे पर्वत भी यहाँ हैं, उनके नाम भी आप चाहें तो लिख सकते हैं। तटीय मैदान फोर्थ था हमारा, तो इसे भी दो भागों में बांटा है, पूर्वी तटीय मैदान और पश्चिम तटीय मैदान। पूर्वी में कोंकण, कन्नड़, माला मालाबार और पश्चिमी में उत्कल, माफ़ कीजिएगा ये उल्टा हो गया है, पश्चिमी में आपका कोंकण, कन्नड़ और मालाबार मालाबार है और पूर्वी में उत्कल, आंध्र प्रदेश, आंध्र मैदान एवं कोरोमंडल वाला भाग आता है। तो इसे आप एक दूसरे को इंटरचेंज कर लीजिएगा। द्वीप एवं द्वीप समूह हमें बताना है, तो अरब सागर के द्वीप समूह आप अलग बता देंगे, बंगाल की खाड़ी के अलग कर देंगे। अरब सागर में लक्षद्वीप, एलिफेंटा, सॉलसेट, आली अवेट आ जाएंगे और बंगाल की खाड़ी में अंडमान निकोबार, न्यू मुरे, व्हीलर द्वीप और कई सारे द्वीप यहाँ पर हैं, वह आप लिख सकते थे। अब हमारा जो दूसरा भाग था क्वेश्चन का, वह था भारत को उपमहाद्वीप कहने के कारण। पहला कारण कि तीन ओर से समुद्र से घिरा, तीन ओर से जो समुद्र से घिरा होता है उसे प्रायद्वीप कहते हैं, तो यह एक कारण हुआ। सेकंड, विश्व के अधिकांश जलवायु प्रदेश जो हैं, जो 10-11 प्रदेश जलवायु प्रदेश हैं विश्व के, उनके अधिकांशतः भारत में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट है प्रजातीय विविधता यहाँ देखने को मिलती है, भौगोलिक विविधता है, मानसूनी जलवायु है, बृहद अक्षांशीय विस्तार है और अनेक पॉइंट यहाँ लिख सकते हैं कि लगभग विश्व की सभी वनस्पतियाँ यहाँ मिलती हैं, टैगा हो, टुंड्रा हो, सवाना हो, जो तरह जिस तरह की वनस्पति है वह देखने को मिलती है।
अक्षांशीय विस्तार लंबा, चूंकि इसका लंबा है आठ चार से आपने बता ही दिया, तो उस कारण से सभी भौगोलिक दशाएं देखने को यहाँ मिलती हैं। फलस्वरूप भारत को उपमहाद्वीप का दर्जा दिया गया है। निष्कर्ष हमने लिखा है, उपरोक्त भौगोलिक विविधताएं भारत को एक उपमहाद्वीप बनाती हैं। भारत सभी भौगोलिक दशाओं एवं स्थलाकृतियों से संपन्न है। यह हमारा क्वेश्चन हुआ। लास्ट हमारा क्वेश्चन था, मध्य प्रदेश में खनिज वितरण पर लेख आपको लिखना था। खनिज संपदा के दृष्टिकोण से मध्य प्रदेश भारत का एक संपन्न राज्य है। उल्लेखनीय है, राज्य में खनिजों का वितरण एवं संकेंद्रण कुछ केंद्रों में ही सीमित है, यह हमने बता दिया। अब जो खनिज हैं वह किन सेल समूह में मिलते हैं हमने वो बताए। आर्कियन, धारवाड़, गोंडवाना एवं दक्कन ट्रैप की जो सेल समूह है उनमें हमें खनिज प्राप्त होते हैं। खनिज हैं क्या क्या, तो हमने इन्हें दो भागों में बांट दिया, प्रमुख खनिज और उप खनिज। यहाँ देखिए आप जितना अधिक नाम लिख सकें उनके लिख दीजिए। प्रमुख खनिज में हमने लौह अयस्क, मैग्नीज, बॉक्साइट, तांबा, डोलोमाइट, हीरा, चूना पत्थर, चीनी मिट्टी, अग्निशय मिट्टी आदि को बता दिया। उप खनिज में asbestos, graphite, slate, rock phosphate, अभ्रक, यूरेनियम, फ्लोराइड। देखिए हमने इस तरह से लिखा है, कई विद्यार्थियों ने इसे धात्विक एवं अधात्विक खनिज के रूप में बांटा है, वह भी सही है और यह भी सही है। आप दोनों में से किसी भी रूप में लिख सकते हैं, दोनों ही सही हैं। पहला मैग्नीज, देश के कुल भंडार का 12% मिलता है। रैंक क्या है देश में? प्रथम स्थान पर है। क्षेत्र हम बता देंगे बालाघाट, इसकी खदान जो कि भारवेली है प्रसिद्ध है, तो आप उसका नाम लिखना ना भूलें। छिंदवाड़ा, झाबुआ आदि जिले में भी मिलता है और इसका हम उपयोग बता देंगे कि इस्पात बनाने में मैग्नीज का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट लिया हमने बॉक्साइट, देश के कुल भंडार का 4% है, रैंक पांचवा है और क्षेत्र बालाघाट, कटनी, शहडोल, अनूपपुर, सतना, रीवा आदि क्षेत्र हैं। लौह अयस्क हम देखेंगे तो इसमें रैंक पांचवा है, कुल भंडार बीस दशमलव पाँच जीरो करोड़ टन मध्य प्रदेश में है। क्षेत्र बताएंगे जबलपुर, ग्वालियर, खंडवा, खरगोन, सीधी, नरसिंहपुर। कोयले की हम बात करेंगे तो चतुर्थ रैंक इसकी है और लगभग 9% देश का कोयला मध्य प्रदेश में भंडारित है। क्षेत्र मध्य भारत कोयला क्षेत्र, सतपुड़ा कोयला क्षेत्र इसके प्रमुख हैं। आप चाहें तो इनके जिले के नाम भी लिख सकते हैं, क्योंकि हमने ऊपर ही इसका क्वेश्चन देख लिया है। तांबा रैंक इसका प्रथम है, लगभग अठारह दशमलव सेवन फाइव परसेंट भंडारण मध्य प्रदेश में मिलता है और क्षेत्र इसके हैं बालाघाट, प्रमुख खदान जो है आप सभी जानते हैं माला मलाज मलाज खंड है तांबे की। नरसिंहपुर दूसरा जिला, होशंगाबाद, जबलपुर, शहडोल आदि इसके प्रमुख जिले हैं।
नेक्स्ट है चूना पत्थर, द्वितीय रैंक है इसमें और लगभग पाँच प्रतिशत भंडारण मध्य प्रदेश में है। क्षेत्र आप इसके बता दीजिए, सतना, रीवा, कटनी, दमोह, सागर, पन्ना, श्योपुर, मुरैना। और चाहें तो आप इसके उपयोग भी बता सकते हैं कि सीमेंट उत्पादन में इसका उपयोग किया जाता है और मध्य प्रदेश में सीमेंट के बृहद मात्रा में फैक्ट्रियां इसी के कारण निर्मित हुई हैं। नेक्स्ट है हीरा, तो एकमात्र उत्पादक राज्य मध्य प्रदेश है और इसके आप क्षेत्र बता दीजिए, पन्ना, सतना, सतना में खदानें हैं, मझगवां, हिनौता, छतरपुर में अंगूर। संगमरमर बता सकते हैं तो इसके क्षेत्र कटनी, जबलपुर, सीधी, नरसिंहपुर हैं। टंगस्टन का हम पहले ही देख चुके हैं, होशंगाबाद जिसका एक गांव है आगर गांव। स्लेट की बात करें तो एकमात्र उत्पादक राज्य है मध्य प्रदेश और इसका क्षेत्र है मंदसौर। यूरेनियम की क्षेत्र की बात करें तो शहडोल में इसके भंडारण मिला है। अभ्रक की बात करें तो ग्वालियर, बालाघाट, छिंदवाड़ा में मिलता है। सीसा जबलपुर, डोलोमाइट बालाघाट, छिंदवाड़ा, इस तरह आप लिख सकते हैं। Granite Chhatarpur, Panna, Sagar, corundum Sidhi, Singrauli, asbestos Hoshangabad, Jhabua, Narsinghpur. इस तरह हमारे यह क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। अभी भी जिन लोगों ने टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं की है वह चाहें तो टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। आप जिस डेट से टेस्ट सीरीज ज्वाइन करेंगे आपको उसी के अकॉर्डिंग टेस्ट मिलते जाएंगे और यह टेस्ट सीरीज़ ख़त्म होने के बाद आपके छूटे हुए टेस्ट आपको अलग शेड्यूल बनाकर प्रदान कर पूर्ण कराए जाएंगे। इसका चार्ज मात्र टेन नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। और जो हमने एक दूसरी व्यवस्था आपको बताई कि यदि आप इतना खर्च नहीं कर सकते तो पेपर परचेज़ करना और पेपर की जो model answer हैं उनकी पीडीएफ परचेज़ करना चाह रहे हैं तो वह थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में है। साथ ही साथ हमारी थ्री मार्कर की जो video है वह भी आपके लिए चल रही हैं, लेकिन समय के साथ वह पूर्ण नहीं हो पाएंगी। फलस्वरूप हमने भी उनकी भी पीडीएफ निकाली है, आप वह पीडीएफ भी परचेज़ कर सकते हैं जो कि मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ में history की थ्री मार्कर की रखी है। इसमें एक हज़ार से अधिक क्वेश्चन आपको उपलब्ध कराए जाएंगे। इसी तरह की जो थ्री मार्कर पीडीएफ हैं धीरे धीरे आपको सभी सब्जेक्ट की दी जाएंगी। लोग आपको यह video पसंद आया हो तो video को लाइक शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। जय हिंद, धन्यवाद।
Like a Hellcat.